तो डियर फ्रेंड्स, अगर आप सोच रहे हैं गल्फ कंट्री जाने के बारे में अपने एक अच्छा करियर बनाने के लिए, तो उसके आज की इस वीडियो में पूरी जानकारी दूंगा मैं आपको। आप गल्फ कंट्री में जैसे कि दुबई है, अबू धाबी है, ठीक है, कुवैत है, यूएई कंट्री, जितने भी यूएई कंट्री, इन सभी में अगर आप जाना चाहते हैं, सऊदी अरबिया है, तो इन सब का क्या प्रोसीजर होता है आपको पूरी जानकारी दूंगा मैं। सभी का मिलता जुलता प्रोसीजर होता है, पर आज स्पेशली इस वीडियो में हम जानकारी देंगे DHA exams के बारे में। dubai health authority के जो एग्जाम्स होता है उसके बारे में उसकी पूरी जानकारी आपको मिलेगी। क्या प्रोसीजर प्रोसीजर होता है, उसकी क्या फ़ीस लगती है, कैसे अप्लाई किया जाता है, कहाँ से अप्लाई करवाएं हम अपने, कौन कौन से हमें डॉक्यूमेंट चाहिए, कौन डॉक्यूमेंट आपके वैलिड हैं या डॉक्यूमेंट आपके वैलिड नहीं हैं, क्या एक्सपीरियंस चाहिए होता है उसमें, ठीक है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को पूरा देखिएगा और चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इस तरह की और वीडियो आपको इस चैनल पर मिलती रहती है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। देखिए दुबई क्या होता, DHA exam क्या होता है, dubai health authority ये एक एजेंसी है, पैरामेडिकल या मेडिकल की एजेंसी है जो एक prometric exam conduct करवाती है और जो भी कैंडिडेट्स हैं उनको एक लाइसेंस प्रोवाइड करती है। हाद क्या होता है, health authority of Abu Dhabi, ये अबू धाबी के लिए हाद का एग्ज़ाम होता है। MOH जो होता है मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ यूएई के लिए एग्ज़ाम्स होते हैं। तो ये एग्ज़ाम्स होते हैं आप जिनको हम शॉर्ट फॉर्म में DHA, HAAD, MOH ये सब एग्ज़ाम्स के नाम से जानते हैं। इन सभी का एक प्रोटोकॉल होता है होता है। prometric exam एक एजेंसी होती है, वो आपका एग्ज़ाम्स लेती हैं, आपके डाटा फ्लो कंप्लीट करती है, आपके डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करती है, आपके एक्सपीरियंस को वेरीफाई करती है और इन हर स्टेप के ऊपर एक फ़ीस निर्धारित कर रखी है उन्होंने, एक फ़ीस कर रखी है जो कि आपकी धर्म में ली जाती है, जो वहाँ की करेंसी है उसके बेस पे ली जाती है, ठीक है। लेकिन वो आपके अकाउंट से कटती है इंडियन करेंसी के हिसाब से। अगर आप किसी भी कंट्री से देख रहे हैं, पाकिस्तान से, इंडिया से, बांग्लादेश से, किसी भी कंट्री से देख रहे हैं, तो आपकी कंट्री के हिसाब से वो फीस डिडक्ट की जाती है, ठीक है। तो जो भी फीस होती है मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं। देखिए कोई भी है, अगर आप डॉक्टर हैं, फार्मेसी है, पैरामेडिकल स्टाफ है, ठीक है, एक्सरे टेक्नीशियन है, ओटी टेक्नीशियंस हैं, लैब टेक्नीशियंस हैं, Technologist हैं, कोई भी आप पैरामेडिकल स्टाफ है, मेडिकल स्टाफ हैं, सभी का सेम प्रोसीजर होता है। डॉक्यूमेंट्स कुछ अलग अलग चाहिए होते हैं, तो हम यहाँ पे बेसिकली लैब टेक्नीशियन के बारे में डिस्कस करेंगे आज, लेकिन प्रोसीजर सेम होता है सभी का। डॉक्यूमेंट आप देखिएगा, अगर आप टेक्नीशियन हैं, आप फार्मासिस्ट हैं, तो भी आप इस वीडियो को देखिएगा, क्योंकि प्रोसीजर सभी का सेम होता है। फीस वगैरह थोड़ी बहुत कम ज़्यादा हो सकती है। तो सबसे पहले देखो दो प्रोसीजर होते हैं इसके अप्लाई करने के, या तो आप पहले डाटा फ्लो कंप्लीट करवाएं या फिर आप पहले एग्ज़ाम दें, ठीक है। डाटा फ्लो क्या होता है, डाटा फ्लो एक ऐसा प्रोसीजर होता है जिसमें आपके सभी डॉक्यूमेंट्स जो है DHA की वेबसाइट पे अपलोड कर दिए जाते हैं, जो उनका एक अकाउंट बनाया जाता है उस अकाउंट में आपके सभी डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर दिए जाते हैं और वहाँ से थर्ड पार्टी एजेंसी होती है, prometric exam agency, वो आपके सभी डॉक्यूमेंट्स को चेक करती है, ठीक है। तो जैसे भी आप कोई भी सेंटर प्रोमेट्रिक एग्जाम एजेंसी अलग अलग जगह है, इंडिया के अंदर गुड़गांव में है, कोलकाता, मुंबई, ठीक है, अलग अलग जगह पे, हैदराबाद, केरला साइड में बहुत सारी जगह पे हैं, ठीक है। हर कंट्री में प्रोमेट्रिक एग्जाम एजेंसी होती है, वो इस एग्जाम्स को डाटा फ्लो के जितने भी प्रोसेस होते हैं सभी को वो कंडक्ट करती है, ठीक है। तो आप इंडिया से देख रहे हैं तो इंडिया में अलग अलग जगह पे अलग अलग है प्रोमेट्रिक एग्जाम एजेंसी। तो आप इसको अप्लाई करने के दो प्रोसीजर आपकी, या तो आप पहले एग्जाम देना चाहते हैं तो एग्जाम दे सकते हैं, या आप पहले चाहते हैं कि मेरे डॉक्यूमेंट का मुझे डाउट है, आप डॉक्यूमेंट पहले वेरीफाई करवाऊंगा उसके बाद मैं एग्जाम दूंगा, ठीक है। तो मैं आपको पहले बात करते हैं सबसे पहले डाटा फ्लो की। सबसे पहले आपके डाटा फ्लो जिससे भी आप एजेंसी से अप्लाई करवाते हैं या किसी दूसरे व्यक्ति से या अपने फ्रेंड सर्कल से किसी से अप्लाई करवाते हैं, तो आप डाटा फ्लो के लिए अप्लाई करते हैं। उसके लिए आपको डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिएंगे। सबसे पहले आपके पास में एक पासपोर्ट होना चाहिए, ठीक है, पासपोर्ट होने चाहिए, अपने डिग्री, डिप्लोमा, मार्कशीट सभी होने चाहिए, ट्रांसक्रिप्ट सर्टिफिकेट होने चाहिए, और आपके जो आपका कोर्स है उसका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। अगर आप लैब टेक्नीशियन हैं तो पैरामेडिकल काउंसिल रजिस्ट्रेशन करवाएंगे, फार्मासिस्ट हैं तो फार्मेसी में करवाएंगे, डॉक्टर है तो आईएमए में करवाएंगे। अपने डिस्ट्रिक्ट में, अपने स्टेट में हर जगह पे काउंसलिंग्स होती हैं, वहाँ पे आप रजिस्ट्रेशन करवाएंगे। काउंसलिंग्स नहीं है तो उसकी वीडियो मैंने बना रखी है, आपको कहाँ से रजिस्ट्रेशन करवाना है, ठीक है। और आपके पास में ये सभी चीज़ें होनी चाहिए। इनके अलावा और आपके पास एक पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ होनी चाहिए। तो ये सभी डॉक्यूमेंट्स आपके पास कंप्लीट होने चाहिए। डाटा फ्लो की जो फीस होती है वो आपसे तीस से बत्तीस हज़ार रुपये की फ़ीस होती है। तो जो जहाँ से आप अप्लाई करवाओगे वहाँ पे पैंतीस हज़ार तक ले सकते हैं आपसे, ठीक है। तो बत्तीस से बत्तीस हज़ार इसकी फ़ीस होती है। दूसरा प्रोसीजर ये है, अगर आप डाटा फ्लो कंप्लीट नहीं करना चाहते, आप ये चाहते हैं कि मेरे को एग्ज़ाम पहले कंडक्ट करना है, <clears throat> सॉरी, तो आप एग्ज़ाम पहले दे सकते हैं। एग्ज़ाम के लिए आपको एक अकाउंट बनवाना पड़ता है वहाँ पे, ठीक है। दुबई की दुबई हेल्थ अथॉरिटी की जो वेबसाइट है वहाँ पे जाके सीरियान करके एक वेबसाइट होती है जो उनकी है दुबई हेल्थ अथॉरिटी की, वहाँ पे आपको जाके अपना अकाउंट बनाना पड़ता है। आप खुद भी अप्लाई कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं आप किसी से अप्लाई करवाना है। अगर आपको अच्छी नॉलेज है लैपटॉप की, कंप्यूटर नॉलेज अच्छी है आपको, आप अप्लाई कर सकते हैं, तो आप खुद भी अप्लाई कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा मैं आपको वेबसाइट के, प्रोमेट्रिक एग्जाम एजेंसीज के, ठीक है, उन सभी की वेबसाइट वगैरह आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, वहाँ पे जाकर आप उनका अप्लाई कर सकते हैं। आप एग्जाम पहले अप्लाई करना चाहते हैं तो आप एग्जाम की डेट सेलेक्ट कर लीजिएगा, जब आपको एग्जाम देना है आप मन चाहे तभी एग्जाम दे सकते हैं। किसी भी डेट में आप एग्जाम दे सकते हैं, दे सकते हो, ठीक है, किसी भी मंथ में या कभी भी दे सकते हो। इसका कोई टाइम पीरियड नहीं होता कि आपको एग्जाम किसी भी मंथ में होगा, आप जब चाहें तब आप एग्जाम दे सकते हैं।
एग्ज़ाम के लिए मैं सलाह देना चाहता हूँ अच्छे से तैयारी करके आप एग्ज़ाम दें, थोड़ा टफ एग्ज़ाम होता है इसका, ठीक है। कितने क्वेश्चंस आते हैं, किस टाइप क्वेश्चंस आते हैं, ये मैंने वीडियो बना रखी है, वो आप देख लीजिएगा डिस्क्रिप्शन में जाके। तो ये आपका प्रोसीजर है, इसमें आप डाटा फ्लो पहले करा सकते हैं या एग्ज़ाम पहले दे सकते हैं, ठीक है। एग्ज़ाम पहले दो, उसके बाद में फिर आपका डाटा फ्लो कंप्लीट होगा, उसके बाद में आगे प्रोसीजर होता है। तो हम अभी बात कर रहे थे, अगर आपने डाटा फ्लो पहले कंप्लीट करवाया है तो आपका डाटा फ्लो कंप्लीट हो जाता है, तीस से पैंतालीस दिन का टाइम होता है। आपके डॉक्यूमेंट जितने भी वेरीफाई होते हैं वो थर्ड पार्टी से वेरीफाई होते हैं, ठीक है। कोई दुबई की एजेंसी नहीं होती है, prometric exam एजेंसी होती है, वो आपके डॉक्यूमेंट को वेरीफाई करती है। वेरीफाई कैसे करती है, वो डायरेक्ट यूनिवर्सिटी में नहीं जाती है, वो आपकी यूनिवर्सिटी में आपके पे जहाँ पे जो जो आपके डॉक्यूमेंट्स लगाए हैं अपने टेंथ के ट्वेल्थ के लगते नहीं है उसमें, पर आपको वेरीफाई के लिए देने होते हैं एजेंसी को, ठीक है। हर डॉक्यूमेंट को आपको चेक करते हैं वो लोग, मेल डालते हैं, फ़ोन करते हैं, जैसे भी करते हैं वो उनको वेरीफाई करते हैं। जो उनकी रिक्वायरमेंट है तो होती है, वहाँ से अगर आपका वेरीफाई के लिए उधर से मेल वगैरह नहीं जाती, अगर आपकी यूनिवर्सिटी में उन्होंने कोर्स किया, आपने dhamlt किया है, ठीक है, अगर वो वहाँ पे आपके अप्लाई कर रहे हैं आपके verify agency, prometric exam agency verification के लिए, उधर से आपकी यूनिवर्सिटी को अगर आप रिप्लाई नहीं आता है तो वो कुछ टाइम देते हैं, अगर उस टाइम में नहीं आता है तो वो फिर आपके डाटा फ्लो नेगेटिव कर देते हैं। रिपोर्ट इसकी पॉजिटिव आती है तो मतलब सही है, अगर नेगेटिव आती है तो गलत है। ऐसे आपका एक्सपीरियंस लेटर होना, रिसेंट एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है, इसमें रिसेंट एक्सपीरियंस होना चाहिए। एक्सपीरियंस के लिए भी आपको जब आप एक्सपीरियंस बनवाते हैं तो प्रॉपरली आपका अच्छा एक्सपीरियंस बनवाना है, डेजिग्नेशन ज़रूर मेंशन करना है, कंपनी का नाम मेंशन करना है, अगर आपका एम्प्लॉय कोड है तो वो एम्प्लॉय कोड मेंशन करना है, ईमेल आईडी मेंशन करनी होती है एक्सपीरियंस लेटर में, और कंपनी या एचआर की ईमेल आईडी कॉन्टैक्ट नंबर ज़रूर देने हैं आपको। अगर आप दे दोगे तो ज़्यादा ईजी हो जाता है, अदरवाइज वो सर्च करते वेबसाइट वगैरह से तब वो निकालते हैं वहाँ से, ठीक है। रिसेंट का एक्सपीरियंस होना चाहिए, मिनिमम टू ईयर का आपके पास में एक्सपीरियंस होना चाहिए dubai health authority के लिए। टू ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए, वो भी रिसेंट का। ये नहीं आपने दो साल पहले काम किया था और छोड़ रखा है आपके पास में एक्सपीरियंस नहीं, रिसेंट का दो साल का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। और एक्सपीरियंस कैसे बनाना है आपको ये मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। उसके बाद में हम बात करते हैं रजिस्ट्रेशन की। अगर आप लैब टेक्नीशियन तो आपको पैरामेडिकल काउंसिल रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा, ये चाहे आप गवर्नमेंट में करवाओ या प्राइवेट में करवाओ, वो वहाँ पे वेरीफाई की मेल डालते हैं। जब वेरीफाई की अगर उनको रिप्लाई मिलता है तो आपका ठीक है, अगर रिप्लाई नहीं मिलेगा तो उस चीज़ को कैंसिल कर देते हैं। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। रजिस्ट्रेशन आपको कहाँ से करवाना है, अगर आपके स्टेट में गवर्नमेंट पैरामेडिकल काउंसिलिंग है तो वहाँ से करवा सकते हैं, रजिस्ट्रेशन मिलेगा, उसकी वैलिडिटी पाँच साल होती है। गुड स्टैंडिंग सर्टिफिकेट होती है, उसकी वैलिडिटी सिक्स मंथ की होती है।
उसके बाद आपके एडमिट कार्ड वगैरह होते हैं, वो सब उनको बना के देते हैं। अगर आपको ना मिले तो मैंने वीडियो बना रही है पैरामेडिकल काउंसलिंग कहाँ से रजिस्ट्रेशन करवाना है, वो उसके वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी या वीडियो के एंड मिल जाएगी, वहाँ से आप उसको देख लीजिएगा, या मैं अलग से वीडियो बना दूंगा आप सभी के लिए। इंडिया में बहुत सारी जगह हैं, देखो पैरामेडिकल काउंसिलिंग ऑफ इंडिया है। पहले सबसे पहले मैं प्रीफरेंस देना चाहता हूँ आपको, गवर्नमेंट से करवाइए आप, ठीक है। गवर्नमेंट में थोड़ा टाइम लगता है आपको, बट वो एक अच्छी है, आपका गवर्नमेंट अप्रूव्ड चीज़ें होती है, वो डॉक्यूमेंट्स उनमें आप उनमें आपको कभी प्रॉब्लम्स नहीं आती हैं। दूसरा, अगर आपके आस स्टेट में गवर्नमेंट काउंसलिंग नहीं है, कई जगह पे बोर्ड हैं, काउंसलिंग्स नहीं है, तो आप दिल्ली से करवा सकते हो, अदर स्टेट से करवा सकते हो, कहीं से भी करवा सकते हो, ठीक है। लेकिन करवाने से पहले आपको वेरीफाई करना है कि जी आपका दुबई के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो उनको बताना जी मैं दुबई दुबई के लिए अप्लाई करना चाहता हूँ, डॉक्यूमेंट्स में वैलिड है या नहीं है ये, तो वो बंदे बता देते हैं जी दुबई पे हमारा वैलिड है, ठीक है, कुवैत में हमारा वैलिड है या नहीं है। जैसा भी होता है आपको प्रॉपरली जांच पड़ताल करके फिर आपको अप्लाई करना है उनके लिए, ठीक है। पाँच से सात हज़ार रुपये लेते हैं वो लोग, आपके सारे डॉक्यूमेंट्स रेडी करके दे देते हैं। नेक्स्ट क्या होता है, ट्रांसक्रिप्ट सर्टिफिकेट। ट्रांसक्रिप्ट सर्टिफिकेट आपके पास मैंडेटरी नहीं होती, अगर आप बनवा लेते हैं तो ज़्यादा बेटर है, अगर नहीं बनवाते हैं तो कोई ज़्यादा ऑप्शन ऑप्शनल्स होती है, प्रॉब्लम्स नहीं आती है। दूसरी और नेक्स्ट क्या होता है, देखिए कुछ बच्चे D M L T two year का करते हैं, थ्री ईयर का करते हैं टेंथ के बेस पे, उसके बाद वो B S C M L T करते हैं लेटरल एंट्री के द्वारा। इसमें उनके पास में दो ऑप्शंस होते हैं, अगर वो डी एम एल टी के बेस पे एग्जाम अप्लाई करना चाहते हैं मेडिकल लैब टेक्नीशियंस का, तो डिप्लोमा के डॉक्यूमेंट्स लगेंगे आपको, डिग्री के डॉक्यूमेंट्स नहीं लगाने। अगर दोनों लगाओगे तो उसमें एडिशनल सर्टिफिकेट के चार्जेस लगते हैं पाँच से सात हज़ार रुपये, ठीक है। तो दो जगह से वेरीफाई होगा ना, अगर आपने अलग अलग जगह से कोर्स किया है, डिप्लोमा की वेरिफिकेशन जाएगी, फिर आपकी डिग्री की वेरिफिकेशन जाएगी, ठीक है। तो दोनों जगह पे वेरिफिकेशन जाती है, तो दो जगह पे आपको करना है तो आपके दोनों जगह की फीस लगेगी, दोनों जगह से वेरीफाई होंगे आपके डॉक्यूमेंट्स, ठीक है। ये ऐसे में कर सकते हैं। अगर आप चाहें मेडिकल लैब टेक्नीशियन का एग्जाम देना, टेक्नीशियन के लिए आपको डिप्लोमा की रिक्वायरमेंट होती है, या फिर B S C M L T है, आप तब भी टेक्नीशियन का दे सकते हो। B S C M L T degree है लेकिन आप Technologist का देना चाहते हो, दोनों का एग्जाम अलग अलग होते हैं, क्वेश्चन सेम आते अलग अलग आते हैं, थोड़े थोड़े डिफरेंस होते हैं क्वेश्चन में भी, ईजी लेवल के होते हैं टेक्नीशियन के, थोड़ा हार्ड लेवल के होते हैं Technologist के, पर क्वेश्चन सेम आते हैं, one fifty one fifty M C Qs आते हैं, ठीक है। और इनका तीन घंटे का दो घंटे का टाइम होता है वो उसके हिसाब से। तो ये आपके डिप्लोमा, आपकी डिग्री है, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट्स हैं, नर्सिंग्स होते हैं, डॉक्टर्स होते हैं, उनके लिए फर्स्ट एड वगैरह और इनके लिए अलग से कुछ सर्टिफिकेट्स है, रिक्वायरमेंट्स होती हैं, ठीक है। ये चीज़ मैंने आपको बता दी है कि आपको सबसे पहले डाटा फ्लो करवाना है, उसके बाद में आपका डाटा फ्लो तीस से पैंतालीस दिन में कंप्लीट हो जाता है। फिर आपका एग्जाम बुक करना होता है, एग्जाम बुक कर लेते हैं, आपको जिस स्टेट में एग्जाम देना है तब आप एग्जाम दे सकते हैं, अपना नियर बाय सेंटर देख सकते हैं, किसी भी सेंटर पर जाकर आप एग्जाम दे सकते हैं। दो से तीन दिन के बाद में उसका रिजल्ट मिल जाता है आपको, अगर पास है तो पास लिखा मिलेगा, फेल है तो फेल लिखा मिलेगा।
एग्जाम की फ़ीस में बाईस से तेईस हज़ार रुपये एग्जाम की फ़ीस होती है। इसके बाद में सबसे ज़रूरी बात होती है एलिजिबिलिटी लेटर। एलिजिबिलिटी लेटर आपको कब मिलता है? जैसे आपका एग्जाम पास हो जाते हैं तो उसके लिए आपको फिर से फ़ीस देनी पड़ती है, ठीक है। हर स्टेप के आपके एग्जाम फीस फीस लगती है यहाँ पे, ठीक है। एलिजिबिलिटी लेटर जब तक आपको नहीं मिलेगा तब तक आप वहाँ पे दुबई में जाकर जॉब नहीं कर सकते, ठीक है। एलिजिबिलिटी लेटर आपको निकलवाना है, फाइव थाउजेंड या सिक्स थाउजेंड उसकी फ़ीस होती है, वो लगती है। वो लेने के बाद में आप अपने दुबई जा सकते हैं, वहाँ पे अपना विजिट वीज़ा लेके जा सकते हैं, ठीक है। वहाँ पे जॉब सर्च करोगे, जॉब मिल जाएगी, तब आपको वहाँ पे परमानेंट वीज़ा मिल जाता है। जिस हॉस्पिटल में आप जॉब करोगे वहाँ पे मिल जाता है। अब बात करते हैं, कुछ डिप्लोमा ऐसे होते हैं जो वैलिड नहीं होते हैं। देखिए, डिस्टेंस एजुकेशन 2023 में कुछ बच्चों के काफ़ी कंप्लेंट्स आ रहे हैं जी, इशू आ रहा है, एलिजिबिलिटी लेटर इशू नहीं हो पा रहा है। जिन बच्चों ने आईएमए से कोर्स कर रखा है, वो भी एनआईओएस से, उनका एलिजिबिलिटी लेटर इशू नहीं हो पा रहा है। तो वो बच्चे सबसे पहले जब भी अप्लाई करें तो प्रॉपरली कंफर्मेशन कर लें अपनी जिस एजेंसी से अप्लाई करवाना चाह रहे हैं कि हमारा कोर्स डिस्टेंस से है, एलिजिबिलिटी लेटर आपका इशू हो पाएगा नहीं हो पाएगा। एग्जाम आपका हो जाता है, डाटा फ्लो आपका कंप्लीट हो जाता है, लेकिन इशू कहाँ पे आता है, एलिजिबिलिटी लेटर इशू जनरेट नहीं हो पाता, वहाँ पे आपकी प्रॉब्लम आती है। वो जब तक आपका इशू नहीं हो पाएगा तब तक आप दुबई में जॉब नहीं कर सकते, ठीक है। तो डिस्टेंस वाले बच्चे ज़रूरी ध्यान देना उनको कि भाई जहाँ से भी अप्लाई करवाएं अपनी एजेंसी से कंफर्म करें पहले जी हमारे डिप्लोमा डिस्टेंस से है, हमें अप्लाई करें नहीं करें, क्योंकि जहाँ से भी जो भी आपके डॉक्यूमेंट होते हैं ना वो वेरीफाई होते हैं। मेल जाती है वहाँ पे एजेंसी से, उधर से एक सीट बन के आती है, कब पास आउट किया था, है स्टडी मोड क्या है, रेगुलर में है या डिस्टेंस में है, कहाँ से किया था, क्या सन थी आपकी, सब कुछ आपका उस पर वेरीफाई होता है। जो आपकी डाटा फ्लो रिपोर्ट निकल के आती है ना उसमें आप सब कुछ मेंशन करके रखते हैं। तो मुझे लगता है इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं होगा आपका। कन्फ्यूजन बच्चों को कहाँ पे होता है, सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है बच्चों को जी हम पहले एग्जाम दें या पहले डाटा फ्लो करें। ये चीज़ मैंने आपको बताया, आप पहले एग्जाम भी दे सकते हैं, उसके बाद में आपको डाटा फ्लो करा सकते हैं, फिर आपका एलिजिबिलिटी लेटर मिल जाएगा आपको, तब आप दुबई जा सकते हैं। डाटा फ्लो कराओगे पैंतीस से पैंतालीस दिन का, तब तक आप अच्छे से एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं और जब चाहें आप तब एग्जाम दे सकते हैं। उसके बाद एलिजिबिलिटी लेटर, फिर आप दुबई जा सकते हैं, जॉब सर्च कर सकते हैं। घर बैठे भी आप जॉब सर्च कर सकते हो, मेल वगैरह कर सकते हो, रिज्यूम वगैरह सी भी अच्छा सा बनाना होता है, उसके अंदर सब कुछ मेंशन करना होता है, आप कहाँ पे काम कर रहे हैं, क्या क्या काम करते हैं, पूरी डिटेल से आप अच्छा सा सीवी बना के रिप्रेजेंट कर सकते हैं अपने आप को, ठीक है। ये सब चीज़ें जानकारी थी, छोटी सी इन्फॉर्मेशन है ये। मुझे लगता है कि आपको DHA exam से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के अंदर मिल चुकी होगी। अगर कोई आपके मन में कोई डाउट है किसी तरह का तो आप कमेंट कर दीजिएगा मेरे को। जहाँ तक है मैंने आपको फीस से लेके डाटा फ्लो, एग्ज़ाम, ठीक है, एलिजिबिलिटी लेटर, डॉक्यूमेंट्स सब कुछ मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। पासपोर्ट्स आपका डिग्री डिप्लोमा वैलिड यूनिवर्सिटी से होने चाहिए, यूजीसी अप्रूव्ड होने चाहिए, एआईसीटी अप्रूव्ड होने चाहिए, किसी भी बोर्ड से हैं, हरियाणा बोर्ड से हैं, महाराष्ट्र बोर्ड से हैं, यूपी बोर्ड से हैं, यूपी मेडिकल फैकल्टी से कोर्स कर रखा आपने, राजस्थान पैरामेडिकल काउंसिल कोर्स कर रखा आपने, तो वो सब गवर्नमेंट के वाले में कोई इशू नहीं आता। मेन आता है आजकल प्राइवेट इंस्टीट्यूट हैं, वो कहीं से कोर्स करवा देते हैं बच्चों को, ठीक है। गवर्नमेंट में प्राइवेट कंपनियों में चल जाते हैं, बट विदेश जाने के लिए, उनको बाहर जाने के लिए प्रॉब्लम्स आती हैं। एजेंसियाँ होती हैं प्रॉपरली एग्जाम से लेती हैं, ठीक है, वेरीफाई करते हैं डॉक्यूमेंट्स को, तभी आपको अच्छे से जा सकते हैं। जब भी आप एग्ज़ाम देने जाओगे तो अपना पासपोर्ट साथ में लेके जाना होता है, किसी एडमिट कार्ड होता है वो साथ में लेके जाना होता है, आईडी प्रूफ साथ साथ में लेके जाना होता है, ये सब चीज़ें साथ में लेके जानी होती हैं। एग्ज़ाम की अच्छे से तैयारी करनी होती है। एग्ज़ाम के लिए मेरे पास में एम सी क्यूज हैं, अगर आप चैनल पर देखोगे तो आप मेरे को स्क्रीनशॉट डाल दीजिएगा, व्हाट्सएप नंबर आपको मैं दे दूँगा, ठीक है। जो भी मेरे पास में पीडीएफ है एग्जाम्स के लिए, एम सी क्यूज है, वो आपको बच्चों को मैं शेयर कर देता हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। तो एम सी क्यू जितने भी मैं आप बच्चों को दे देता हूँ, तो आपको बस इतना करना है कि चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करके आप व्हाट्सएप पे स्क्रीनशॉट डाल दीजिएगा, ठीक है। मैं जितने भी मेरे पास पीडीएफ है एम सी क्यूज़ की बच्चों के लिए, वो मैं उनको शेयर कर देता हूँ। तो ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, दुबई आपको कैसे जाना है, डाटा फ्लो का क्या प्रोसीजर होता है, ठीक है, पूरी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको इसमें दे दी है। डिस्टेंस कोर्स में इशू आ रहे हैं, डिस्टेंस कोर्स वाले कोर्स वाले जितने भी कैंडिडेट हैं वो प्रॉपरली जांच पड़ताल करके अच्छे से तभी अप्लाई करें चीज़ों के लिए, ठीक है। उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। और हर स्टेप पे अलग अलग फ़ीस लगती है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। आप किसी से भी अप्लाई करवाते हैं तो आपको पूछना है पहले डाटा फिलअप को क्या फ़ीस लोगे आप, एग्जाम की क्या फ़ीस लोगे, एलिजिबिलिटी लेटर की क्या फ़ीस लोगे, वीज़ा बनाने की क्या फ़ीस लोगे आपको, ठीक है, सब कुछ आपको पता करना है। उसके बाद आपको अप्लाई करवाना है। किसी से भी अप्लाई करवाओ। अगर आप कोई इसे अप्लाई नहीं हो पा रहा है तो आप मेरे को व्हाट्सअप कर दीजिएगा। मेरे पास कुछ ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो दुबई गए हुए हैं, तो वो अपने खुद अप्लाई करते हैं बच्चों के हेल्प के लिए, ठीक है। तो वो आप उनको मैं आपको एक नंबर दे दूँगा, वो आपसे कोऑर्डिनेट कर लेंगे, आप उनसे कोऑर्डिनेट कर लीजिएगा आपस में, ठीक है। मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस मेन मेरा मकसद ये होता है कि बच्चे गलत गाइड ना हो, किसी को गलत सलाह ना मिले, बेफालतू परेशान ना हो बच्चे, कोई भी कैंडिडेट्स जितने भी अप्लाई करते हैं, क्योंकि एक बार बंदा को चला जाता है जल्दी से बस किसी बंदे को गाइड नहीं करता है, ठीक है, सही सलाह नहीं देता। हर कोई चाहता है कि मेरे को परेशानी होती है दूसरे को परेशानी होने दो, लेकिन मैं चाहता हूँ किसी कैंडिडेट को कोई परेशानी ना आए, ये मेरा मेन मकसद होता है। तो ये मैंने पूरी इन्फॉर्मेशन दे दी है। अब वहाँ पे दुबई जॉब आपको वहाँ पे जाके सर्च करनी पड़ेगी, ठीक है। ये नहीं कि आपको एलिजिबिलिटी लेटर आपको मिल गया आपको जॉब मिल जाए, नहीं, जॉब के लिए वहाँ पे आपको जाना पड़ेगा, अपने फ्रेंड सर्कल वगैरह ढूंढने पड़ेंगे, वहाँ पे उनके पास में रहना पड़ेगा, जॉब सर्च करनी पड़ेगी, इंटरव्यू वगैरह देनी पड़ेगी।
अच्छे से तैयारी करके, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। आप हमें फॉलो कर सकते हैं फेसबुक पे, लिंक्डइन पे, ट्विटर पे, इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे पीडीएफ वगैरह आपको मिल जाएंगे, नोट्स वगैरह टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं। R.D. MEDICAL SCIENCE के नाम से हैं सभी चैनल्स मेरे, जहाँ पे भी आप जाओगे, जहाँ पे आप ज्वाइन करोगे सभी पे, ठीक है। तो ये उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। पैरामेडिकल काउंसलिंग का रजिस्ट्रेशन कहाँ से करवाना है, कैसे करवाना है, उसकी वीडियो मैंने अलग से बना रखी है। अगर आप कमेंट करेंगे तो वीडियो आपको शेयर कर दूंगा मैं गाइस। Thank you.